हेलो फ्रेंट्स मानेम इस दनूव वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल विट्ट्रेथ रिशिक्सी फ्रेंट्स आज का हमारा वीडियो वन विभाग भर्टी 2020 से संब्सक्राइब हमारी वीडियो के तरफ पढ़ने से पहले अगर अब तक आप सभी ने हमारे चैनल को सब्सक सब्सक्राइब और वाइल लाइफ गार्ड गेम वाचर के पदों पर भढ़ती के लिए नोटिफिकेशन चारिक किया है दिल्ली वन विभाग भढ़ती 2020 के लिए 14 जनवरी से ओनलाइन आविदन स्विकार किये जाएंगे पास एवं इच्छों कुमेदवार तेरे फरवरी 2020 2020 तक या उससे पहले दिल्ली वन विभाग की वेबसाइट पर जाकर ओनलाइन आविदन कर सकते हैं इसके लिए मैटम तर्थिया जो है इस प्रकार है आविदनों के ओनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए प्यारफिक तर्थियों 14 जनवरी 2020 है और आविदन करने के अंत्रम त जड़े के जो है इसके संभावत तिति जो है बार्य और तेर्य मार्थ 2020 रहेगी वन जी व्वं वनफेस विभाग तल्ही सरकार दोहरा ca Pasad square व्रेकेंस निगाली है इसमें कि देखा जाहें तो जाहें कि यह धुड़ के लिए किसी भी मानना ते अपरा 2 जब इश्विध्याले संस्तान से साइंस या इंजिनिरिंग agriculture, botany, chemistry, computer application, computer science, engineering, agriculture, chemical, civil, computer, electrical, electronics, mechanical, environmental science, forestry, geology, horticulture, mathematics, physics, statistics, veterinary, science, geology में bachelor डिक्री होना आविशक है. उनके पास किसी भी मानेता प्राद बोर्ट से बार्वी कक्षा उत्रिन, wildlife, guard, game watcher, किसी भी मानेता प्राद बोर्ट संस्तान से तस्वी कक्षा उत्रिन होना आवशक है. आयू सीमर जो है, वो forest range और प्रट के लिए 30 वर्श रहेगी, forest guard post के लिए जो भी candidates apply करना चाहते हैं, उन सभी की आयू जो है 18 से 27 वर्श के बीच होनी चाहिए. wildlife, guard, game watcher और प्रट के लिए जो भी candidates apply करना चाहते हैं, उनकी आयू जो है 18 वर्श से 27 वर्श होनी चाहिए. अधिजानकारी के लिए निचे दिये गए विस्त अधिसूचना लिंक पर क्लिक करें. 1 एवं, 1 एवं, 1 एजीव विभाग दिल्ली सरकार के लिए चैन प्रक्रिया जो है, candidates का चैन ओनलाइन प्रक्षा के आधार पर किया जाएगा. 1 एवं, 1 एजीव विभाग दिल्ली सरकार डोचर बीस के लिए आविदन कैसे करें, candidates तक या उससे पहले website पर online आविदन कर सकते हैं, आविदन शुल्क जो है, 100 रुपे महिला उमिद्वारों और अनसूचर जन जातियों से संब्द उमिद्वारों के लिए कोई शुल्क न झाने लाइ